नमस्कार दोस्तों सरकारी जोब ग्यान के ओपीशेल यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागते इस वीडियो में हम बात करेंगे Special Police Officer Recruitment 2022 के बारे में जे हाँ दोस्तों Special Police Officer के पदोपर बंपर वेकिंसी निकाली कही हैं जिनके लिए आप अपना Online Application Form संभीट कर सकते हैं सो प्रेंट्स एप्प्रोक्स में के लिए 2000 पदोपर इन वेकिंसी को रखा गया है जिनके लिए आप अपना Online Application Form संभीट कर सकते हैं वीडियो को लाइक्शेल जूर देखेगा इन सभी टॉपिक के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे इस वीडियो को लाइक्शेल जूर देखेगा साथी में दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सब भी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा अगर अभी तक आपने हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें नहीं को मिल जाएगा साथी भाद में आपको ईहां पर लीटिजिकेशन को में सब्सक्राइब देखने को मिल जाएंगे अगर मैं तो आपके समने कुछ इसतरीकी से सॉर्ट नोडीर्यीपिकेशन यहाँ रिलेज किया गया है जिसमें अगर मैं बात को यहां पर vacancies के अपडेट के बड़े में तो देखे 25 अगस्ते 2022 को यहां पर रेलीज किया गया है 2000 SPO special police officer के बदोपर इन vacancies को रखा गया है साथी में दोस्तों यहां पर अगर हम बात करें 10 plus 2 past candidate यहां पर इस बरतिक लिए अपना application form submit कर सकते हैं यह दोस्तों short notification है जिसमां आपको कुछ information दी गई है अगर मैं आपर बात करूँ डिटेल के बरे में तो आप यहां से इजली चेक कर सकते हैं Special police officer post यहां पर रखी गई है 2000 पदा आपके रखी गए State government jobs आप के रेने वाली है Online mode के मैध्यम से आप इस बरतिक लिए अपना application form submit कर सकते हैं 25 अगस्त 2022 से आपके application form start हो चुके हैं 30 September 2022 आपके लिए last date रखी जाएगी इसी के साथ में दूस्तों अगर हम यह आपर बात करें Age limit में आपकी minimum 25 साल Age limit यहाँ पर रखी गई है Sorry maximum 25 साल Age limit रखी गई है और minimum 18 साल आपकी Age limit रखी गई है SCST category को 5 साल का इंड OBC candidate को 3 साल का Government tools के अरुशार छूट देखने को मिल जाएगा Application fees में general male candidate को 1.5 रुपए application fees जमा करवानी होगी पही general female candidate को 45 रुपए application fees जमा करवानी होगी इसी के साथ में दोस्तों अगर आप यहाँ पर हरियाना कंडिडेट है तो आपको यहाँ पर 35 रुपए application fees जमा करवानी होगी साथी में 18 रुपए application fees जमा करवानी होगी अगर आप SCBC और EWS काटेगरी के candidate हैं तो जाएगी जो की कापी अच्छी काची salary आपके आपर बन जाती है अगर आपको अपना अप्लिकेशन फोम सम्मिट करने में किसी भी प्रकार के प्रोब्लम का सामना करना पड़ रहे हैं तो आप मुझे नीचे comment box में next studio के लिए message कर सकते हैं मैं आपके लिए जल्दी से एक नई वीडियो ले करके आ जाऊँगा जिसमां आपको बताऊँगा कि आप किस तरीके से अपना online application फोम गर बैठ करके अपने mobile के मैध्यम से submit कर सकते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको चैनल को online application फोम सम्मेट कर सकते हैं साथिमां दोस्तों इसका official notification भी easily यहां से download कर पाएंगे यहां पर आपको जो है registration को option देखने को मिल जाएगा तो आप यहां पर registration पर click करके इस बरती के लिए अपना application फोम यहां से easily submit कर सकते हैं तो उम्मिद करता हूं दोस्तों इस परती से समंदे सारी पी सारी information आप सब भी को मिल गई होगी वीडियो के चलिए नीचे कमेंट करके जरूर बताना वीडियो पसंद आईए तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेयर करना बेलकुल मत बूलना अगर आप अमारे यूटूब चैनल पर पहले बार विजिट कर रहे हैं तो इसी तरीकी की लेटेस्ट गोर्मेट जॉप्स की information सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर ले और घंटी के बटन को जरूर दबाले ताकि इसी तरीकी की लेटेस्ट गोर्मेट जॉप्स की information आपको सबसे पहले मिल सके सो चलिए फ्रेंट्स इस वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार बाइट जैहिं दोस्तों